हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक G.P का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन का स्टेटमेंट है find three numbers in G.P whose sum is 13 and sum of square is 91। देखो आपको थ्री नंबर्स निकालने हैं G.P में जिनका सम कितना है 13 है और सम ऑफ स्क्वायर इसमें गिवन है 91। अब देखो वैसे जनरली हम लोग थ्री नंबर्स इन G.P क्या लेट करते हैं, कुछ बच्चों को पता होगा ए बाई आर, ए और ए आर, मगर हम यहाँ पे वो वैल्यू नहीं लेट करेंगे। क्यों? क्योंकि आपको प्रोडक्ट नहीं गिवन है। अगर आपको प्रोडक्ट गिवन होता है तो हम वो वैल्यू यूज़ करते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे हम सिंपल नंबर लेट करेंगे कि let A, A R, A R square be the three numbers in G.P। ठीक है जी, अब इनका सम गिवन है, मतलब ए प्लस का A R plus A R square is equal to 13 given है। ठीक है जी, यहाँ पे अगर हम ए कॉमन लेंगे तो आएगा 1 plus R plus R square is equal to 13। ये हो गया इक्वेशन नंबर 1। ठीक है जी, उसके बाद बोला इसने sum of whose square is 91, उनके स्क्वायर का सम कितना है 91 है, मतलब स्क्वायर का सम मतलब इन तीनों के स्क्वायर का सम। तो ए का स्क्वायर प्लस ए आर का square plus A R square का square is equal to 91 है। यह आ गया A square plus A square R square plus A square R की power 4 is equal to 91। अब यहाँ पे ए स्क्वायर कॉमन लेंगे तो 1 plus R square plus R four is equal to 91। ठीक है, ये आ गया। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ आती है बच्चों को, क्योंकि उस, उनको इसके फैक्टर याद नहीं रहते। ठीक है, देखो मैं इसके फैक्टर बताता हूँ। 1 plus R square plus R four is equal to होता है 1 प्लस आर स्क्वायर प्लस का आर और 1 प्लस आर स्क्वायर माइनस का आर। इसके फैक्टर ये होते हैं। हम इसको एक बार देख भी लेते हैं प्रूफ करके। देखो अगर हम इसको ए लेट कर लें, इसको बी लेट कर लें, इसको ए और बी, तो A plus B, A minus B, A square minus B square, तो ये बन गया 1 प्लस आर स्क्वायर का स्क्वायर माइनस का आर स्क्वायर। ठीक है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोलेंगे तो आएगा 1 plus R four plus two R square minus R square. Two R square में से आर स्क्वायर गया तो 1 plus R four plus R square, यही वैल्यू आ गई। ठीक है, तो इसके फैक्टर ये होते हैं, तो ये आपको थोड़े इस क्वेश्चन के लिए याद रखने पड़ेंगे। ठीक है जी, तो हम इसको लिखेंगे A square 1 plus R square plus R, 1 plus R square minus R is equal to 91। ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर सेकंड। ठीक है, अब हम इसको सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड करते हैं।
तो यहाँ पे आएगा A square one plus R square plus R one plus R square minus R upon में A one plus R plus R square is equal to ninety one upon में थर्टीन। ए से के कैंसिल आउट हो गया, one plus R square plus R से one plus R plus R square cancel out हो गया, यहाँ पे आ गया सेवन, ठीक है। तो आएगा ये A one plus R square minus R is equal to seven, ये हो गई इक्वेशन थर्ड, ठीक है। अब इसको भी देखो, अगर मैं फर्स्ट से डिवाइड कर दूंगा तो मेरा ए कैंसिल आउट हो जाएगा और पूरी इक्वेशन are के टर्म्स में आ जाएगी। तो हम यहाँ पे थर्ड अपॉन में फर्स्ट करेंगे, ठीक है। तो क्या आएगा A one plus R square minus R upon में A one plus R plus R square is equal to seven upon में थर्टीन, इससे कैंसिल आउट। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे आएगा thirteen one plus R square minus R is equal to seven one plus R plus R square, ठीक है। अब यहाँ पे थर्टीन के मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा थर्टीन प्लस का थर्टीन आर स्क्वायर माइनस का थर्टीन आर, सेवन के मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा सेवन प्लस का सेवन आर प्लस का सेवन आर स्क्वायर, ठीक है। अब थर्टीन आर स्क्वायर में से सेवन are गया तो सिक्स आर स्क्वायर माइनस का थर्टी नाइन और माइनस का सेवन, थर्टीन और माइनस का सेवन हो गया माइनस का ट्वेंटी आर, थर्टीन माइनस का सेवन हो गया हमारे पास सिक्स इक्वल टू जीरो। अब इस इक्वेशन में से टू कॉमन आ रहा है, जब हम टू कॉमन लेंगे तो बचेगा थ्री आर स्क्वायर माइनस का टेन आर प्लस का three is equal to zero, ठीक है। टू उधर जाएगा जीरो हो जाएगा, इसके फैक्टर करेंगे थ्री इंटू में थ्री नाइन, नाइन और वन टेन, तो इसके फैक्टर आ गए थ्री आर स्क्वायर माइनस का nine R minus R plus का three is equal to zero. Three R common लूंगा तो आएगा R minus three, minus one common लेंगे तो आएगा R minus three is equal to zero, R minus three common लेंगे तो आएगा three R minus one is equal to zero. अब यहाँ पे इसके दो पार्ट कर देते हैं, एक बार R minus three is equal to zero तो आर की वैल्यू थ्री आ गई, एक बार three R minus one is equal to zero, R की वैल्यू वन अपॉन में थ्री आ गई, ठीक है। ये तो हमारे पास आर और आर की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब हमें यहाँ पे फाइंड करनी है ए की वैल्यू, तो देखो देखो आर की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, एक में आर की वैल्यू थ्री आ गई, ठीक है, और एक केस में r is equal to one upon में थ्री आ गया। इसको मैंने इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे। फर्स्ट इक्वेशन मेरे पास ये थी, ए वन प्लस आर की जगह थ्री, आर स्क्वायर की जगह थ्री का square nine is equal to thirteen. तो ए इंटू में nine plus three plus one हो गया thirteen is equal to thirteen, A is equal to आ गया वन, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे इसको इन इक्वेशन वन पुट करूंगा तो ए वन प्लस का आर की जगह one by three, one by R, R का स्क्वायर वन अपॉन में nine is equal to thirteen. इसका एलसीएम लूंगा नाइन आएगा तो यहाँ पे आएगा नाइन प्लस का थ्री प्लस वन, तो आएगा ए इंटू में thirteen by nine is equal to thirteen, तो ए इज इक्वल टू आ गया नाइन, ठीक है ना। अब इसने क्या बोला था, फाइंड दी थ्री नंबर्स, तो हमें थ्री नंबर्स निकालने हैं। तो फर्स्ट नंबर है ए मतलब कि one, second number A into में आर मतलब वन इंटू में three is equal to three, third number A into में R square is equal to one into में three square is equal to nine. यहाँ से आपके पास फर्स्ट टर्म क्या आएगा, A one is equal to A is equal to one, second term is equal to यहाँ पे थर्टीन आया, सॉरी नाइन आया ना, ठीक है। और सेकंड टर्म आपके पास ए इंटू में आर नाइन इंटू में one by three is equal to three, और third term is equal to A into में आर स्क्वायर नाइन इंटू में one by nine is equal to one, ठीक है। तो नंबर आपके पास वन थ्री नाइन या फिर नाइन थ्री वन हो गए, ठीक है जी। ये इसका आंसर आ गया।